First of all मैं बता दूं कि ये वीडियो जो भी बच्चे नहीं देख पा रहे हैं ये उनके लिए बहुत ही घातक सिद्ध होगा। इस वीडियोज को ज़्यादा शेयर कीजिए और इसको देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियोज में हम लोग 30 क्वेश्चंस करेंगे, जिसमें 15 क्वेश्चंस जो है आने वाले हैं। मस्ट वीवीआई क्वेश्चंस जो है आज हम लोग करेंगे, जिसमें 1 फरवरी 2022 को जो है 15 क्वेश्चंस एज it is आपको मिलेंगे। हम लोग 3 वीडियो जो है प्रोवाइड कर रहे हैं बिल्कुल फ्री में अपने यूट्यूब चैनल पर। हल्ला बोल सीरीज है, एक वीडियो जो है ऑब्जेक्टिव के लिए आएंगे और एक वीडियो जो है 2 मार्क्स क्वेश्चंस के लिए जो ये वीडियो है, और एक जो वीडियोज होगा वो 5 मार्क्स क्वेश्चंस के लिए होगा। तो अगर आप मैथ्स में 90 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता, इस वीडियोज का हम लोग का मुख्य एजेंडा है, क्राइटेरिया है। आइए क्वेश्चंस की स्टार्ट करते हैं। दोस्तों को भी ये जो लिंक है आप शेयर कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार का है, D Y by D X निकालना है हम लोगों को, किसका, तो x की पावर y plus y की पावर x बराबर 1, इसका d y by d x हम लोगों को निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग इसको लेट करेंगे, क्या करेंगे, लेटेंगे कि u बराबर x की पावर y और v बराबर मान लेते हैं हम y की पावर x, ऐसे हम लोग मानेंगे और इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। यहाँ हम लोगों को ध्यान देखना है कि ये कई बार जो है 5 मार्क्स में भी पूछे जा सकते हैं, तो हम लोग को ये भी ध्यान देखते हुए जाना है। अब यहाँ से हम लोग देख सकते हैं ये इक्वेशन फर्स्ट है और ये इक्वेशन सेकंड है, तो इसमें हम लोग ले लेते हैं लॉग, तो लॉग u log x की पावर y हो जाएगा, और लॉग की प्रॉपर्टी जानते हैं पावर आ जाता है गुना में, यानी y log x हो जाएगा। अब हम लोग इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं x के रिस्पेक्ट में, तो ये क्या हो जाएगा one by u d u upon d x, और यहाँ पर हम लोग को क्या प्राप्त हो जाएगा, यह है y log x, क्या है y log x। अब यहाँ पर हम लोग पहले y क्या करेंगे, तो ये हो जाएगा d y upon d x log x as it is plus y as it is, और log x का करेंगे तो हो जाएगा 1 बाई एक्स। Now अब हम लोग को d u by d x निकालना है, तो d u upon d x, और u इधर जो है डिवाइड में है तो इधर आर एच एस में जाकर हो जाएगा मल्टीप्लाई, यानी कि u into d u by d x log x plus y upon x. अब यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं d u upon d x is equals to u का मान क्या था, u का मान x की पावर y है, तो x की power y d u upon d x log x plus y upon x हो जाएगा। ये हम लोगों का d u upon d x निकल कर आ चुका है। इसको हम लोग जो है इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, अब जो है हम लोगों को ये जो है v बराबर y की पावर x माने हैं, इसको लेकर चलना है। टेकिंग लॉग बोथ साइड यहाँ पर हम लोग लिख भी देंगे, तो ये हो जाएगा log v is equals to log y की पावर x। बच्चों अब यहाँ पर log की प्रॉपर्टी हम लोग को लगाना है, पावर आ जाएगा मल्टीप्लाई में, तो ये log v is equals to हो जाएगा log y x into log y। अब इसको हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो log v का हो जाएगा वन बाई we, v का हो जाएगा d v upon d x, x का करेंगे या x as it is रखेंगे, log y का करेंगे तो वन अपॉन वाई और y का करेंगे d y by d x plus x का करेंगे वन और log y as it is. यहाँ से हम लोग जब d v by d x का मान निकालेंगे तो v इधर आकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो v गुणा ये हो जाएगा x बटा y d y by d x plus log y। ये हम लोगों को प्राप्त हो गया d v by d x. और v का मान जब यहाँ पर रखेंगे तो v बराबर मालूम है y की पावर x है, तो y की पावर x इंटू x बटा y d y by d x plus log y। ये इक्वेशन हम लोगों का सेकंड हो गया। मस्ट वी वी आई क्वेश्चन है, ये फाइव मार्क्स में भी पूछे जा सकते हैं और कभी-कभी जो है टू मार्क्स में भी पूछे जाते हैं। अब हम लोग यहाँ पर तीस प्रश्न करेंगे और पंद्रह प्रश्न तो गारंटी की गारंटी है आपके आने का। अब इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि x की पावर y प्लस y की पावर x बराबर वन है, तो नाउ x की पावर y प्लस y की पावर x बराबर वन है, इसको हम लोग माने हैं u और इसको माने हैं v और ये इक्वल्स टू वन है। डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रेस्पेक्ट में तो d u upon d x plus d v upon d x, this is one का क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से हम लोग d u upon d x plus d v upon d x का मान रखेंगे, तो आइए रखते हैं। तो यहाँ से हम लोगों को जो है d u upon d x और d v upon d x का मान हम लोगों को पुट करना है और जो मान हम लोगों के सामने निकल कर आएगा वहीं से हम लोग d y by d x निकालेंगे। तो d y by d x का मान क्या है, x की पावर y यहाँ इक्वेशन फर्स्ट से, और और क्या हो जाएगा यहाँ पर जो है d y by d x है ना, ठीक है, तो हो जाएगा यहाँ पर d y by d x log x plus y by x plus में y की power x x upon y d y upon d x plus log y. अब यहाँ से हम लोगों को this is equals to zero. अब यहाँ से हम लोगों को जो है, यहाँ से हम लोगों को d y by d x निकालना है। तो d y by d x कैसे निकालेंगे, अब उसको आप लोग ज़रा ध्यान से देखिएगा। यहाँ से d y by d x निकालेंगे, पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो x की पावर y से d y by d x log x से मल्टीप्लाई होगा, तो ये हो गया d y upon d x, ठीक है। तो x की power y log x, x की पावर y log x, ठीक है। उसके बाद जो है इस d y by d x में हम लोग y की पावर x से मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा अपन लोगों का क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा plus d y d x यहाँ पे निकाल लिए, तो ये हो जाएगा y की power x into x upon y, ठीक है। यहाँ तक तो हम लोग निकाल चुके हैं। दिस इज इक्वल्स टू, देखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ जो है y की पावर x से मल्टीप्लाई किया इस टर्म में, x की पावर y से इस टर्म में मल्टीप्लाई किया, d y by d x common निकाला और बाकी सबको आर एच एस में भेजते हैं, तो x की power y into y by x जो हो जाएगा आर एच एस में जाएगा, x की power y into y upon x, इधर पॉजिटिव था तो इधर नेगेटिव हो गया, ठीक है, और नेगेटिव यहाँ से हम लोग कॉमन भी ले ले सकते हैं, और y की power x log y plus y की पावर x log y जो है हम लोगों का चला गया आर एच एस में। बस अब इसी को सॉल्व करना है और अपन लोगों का आंसर जो है आ जाएगा। तो d y by d x क्या हो जाएगा, d y upon d x this is equals to हो जाएगा क्या चीज़, माइनस एक्स की पावर y और नीचे x है तो ये हो जाएगा x की power y minus one, x की power y minus one into y plus y की पावर x log y, ठीक है, और बटा में हो जाएगा ये इधर जो हो जाएगा बटा में, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं x की power y log x plus y की power x minus one into x, ये जो हो जाएगा हम लोग का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगर आप इसे और आगे बढ़ाना चाहते हैं तो ऊपर से y common ले सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, x y x की power y minus one, y चला गया बाहर, और यहाँ से एक जो है y जब निकलेगा तो ये हो जाएगा y की power x minus one log y upon, नीचे से x common लेंगे तो ये हो जाएगा x की power y minus one log x plus y की पावर x minus one और x बाहर चला गया है। तो ये जो है हम लोगों का आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको यह क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। ऐसे ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आज के इस वीडियोज में हम लोग करेंगे और एक नए शानदार तरीके से हम लोग जो है इस वीडियोज को शानदार बनाने वाले हैं और आपके एग्जामिनेशन को भी अच्छे तरीके से बनाने वाले हैं। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू जो है इस प्रकार है कि y दिया गया है tan x plus two sine x, इसमें हम लोगों को dy upon D x निकालना है। तो यहाँ से dy by D x क्या हो जाएगा, tan x का हम लोग जानते हैं क्या होता है, tan x का होता है sec square x होता है, प्लस टू साइन एक्स है, टू तो कांस्टेंट है, टू बाहर रह जाएगा, और साइन एक्स को जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स होता है। तो बस ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा। ये बहुत ही इजी क्वेश्चंस था। आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड को अब हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है इस प्रकार है कि if x की power y this is equals to दिया है y की पावर x, तब जो है हम लोग को dy upon D x निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग कैलकुलस से ही कुछ क्वेश्चंस जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे हैं, और भी चैप्टर से हम लोग करेंगे। तीस क्वेश्चंस जो है हम लोग करेंगे। जैसे एग्जामिनेशन में तीस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और पंद्रह क्वेश्चंस के जवाब दिए जाते हैं, दो नंबर के जो क्वेश्चंस होते हैं। उसी प्रकार से मैं आज के इस वीडियो में तीस क्वेश्चंस करा रहा हूं, जिसमें से पंद्रह क्वेश्चंस जो है एक फरवरी के एग्जामिनेशन में आपके मैथ का जो एग्जामिनेशन है उसमें पूछा जाएगा। दिया है if x की पावर y बराबर y की पावर x, तो हम लोग को dy upon D x निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग इस इक्वेशन को थोड़ा सा हल्का करेंगे, सॉल्व करेंगे। अगर हम लोग इस इक्वेशन में दोनों तरफ लॉग ले लेते हैं, taking log both side, taking log both sides, तो हम लोगों को क्या हो जाएगा, लॉग x की पावर y बराबर लॉग y की पावर x। यहाँ से लॉग की प्रॉपर्टी से हम लोग जानते हैं कि पावर गुना में आता है, तो ये लॉग y log x बराबर x log y हो जाएगा। अब हम लोग इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, लिखेंगे हम लोग differentiate Differentiate with respect to x. अब x के रेस्पेक्ट में इसको हम लोग डिफरेंशिएट जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर दो फंक्शन, यहाँ पर दो फंक्शन, यानी u into we का फॉर्मूला का यूज हम लोग यहाँ पर करेंगे। Y को रखते हैं ऐसे ही, log x का हो जाएगा one by x plus y का करते हैं तो हो जाएगा dy upon d x, और log x को रखते हैं ऐसे ही बराबर x को रखते हैं ऐसे ही, log y का करेंगे तो हो जाएगा वन बाई वाई, और y का करेंगे तो हो जाएगा dy upon d x plus x का करेंगे वन हो जाएगा और log y को ऐसे ही रहने देंगे। U into we का फॉर्मूला पर हम लोग इसको किए हैं। अब dy by D x यहाँ से लेते हैं हम लोग common, dy by d x जैसे ही कॉमन होगा बचेगा log x, और यहाँ ये dy by D x इधर आएगा तो माइनस का x बटा y, फिर ये बच गया log y और ये y by x जो है इधर आ जाएगा y upon x। यहाँ तक तो सबको समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे जो हम लोगों को देखनी है वो बड़े ही मज़ेदार वाली बात है। अब ये जो है मल्टीप्लाई में है, इसको डिवाइड में लाएंगे तो dy upon D x बराबर हो जाएगा log y minus y by x, log y minus y by x बटा log x minus x upon y। यहाँ तक हम लोग तो पहुँच चुके हैं। अब इसको हम लोग और आगे सॉल्व करके ऐसे भी लिख सकते हैं, x log y minus y, ठीक है, और ये जाएगा इधर तो y log x minus x, और फिर ये नीचे y था यहाँ डिनोमिनेटर में ये चल जाएगा ऊपर y upon x। इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं जो कि हम लोग का आंसर हो जाएगा। ये क्या हो गया हम लोग का आंसर हो जाएगा। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं और उसका जो है मज़ा लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर जो है कुछ इस प्रकार से हम लोगों को दिया रहेगा और उस क्वेश्चंस को हम लोगों को बहुत ही इजीली जो है समझना है और जानना है। Question number four is that कि y बराबर दिया है sine of cos of tan of sine inverse x, तो dy upon d x निकालना है। तो यहाँ पर हम लोग जो है चेन रूल का उपयोग करते हुए इस क्वेश्चंस का सॉल्व करेंगे। यहाँ से जब dy by D x निकालेंगे तो dy upon d x क्या हो जाएगा, पहले पूरा फंक्शन जो है इसका साइन है तो साइन का करेंगे तो हो जाएगा कॉस, और पूरा फंक्शन जो है एज it is हम लोग उतारेंगे। उसके बाद जो है इसके अंदर वाले फंक्शंस का करेंगे मल्टीप्लाई में, साइन का काम खत्म। अब करेंगे कॉस, तो कॉस का क्या होता है, कॉस का होता है माइनस साइन, तो यहाँ पर हो जाएगा, बाकी सब अंदर की चीज़ वैसे ही लिख देंगे हम लोग, ऐसे ही लिखते हुए हम लोगों को आगे बढ़ता है। फिर कॉस हो गया, अब कॉस के बाद करेंगे टेन का, तो टेन का होता है सेक स्क्वायर, तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा sec square of sine inverse x, sec square of sine inverse x. यहाँ तक अब हम लोगों को हो गया। अब जो है साइन इनवर्स एक्स का करना है, तो साइन इनवर्स एक्स का होता है one upon root under one minus x square. अब इसको थोड़े इज्जत से सजा देते हैं तो हम लोगों का आंसर निकल कर आ जाएगा। ये हो जाएगा कॉस ऑफ माइनस जो है ये हम लोग को बाहर निकाल लेते हैं, कॉस ऑफ कॉस, ऐसे हम लोगों को इसको रिप्रेजेंट करना है और ऐसे हम लोगों को लिखना है। आप लोग देख सकते हैं। और फार्मूला डिफ्रेंसिएशन का तो आपको बिल्कुल ही याद रखना पड़ेगा, तभी ये सब क्वेश्चन जो है आप लोगों से सॉल्व हो पाएगा, अन्यथा ये क्वेश्चन जो है सॉल्व करने में आपको बड़ी ही परेशानी होगी। ये हम लोगों का आंसर हो गया। अब आइए क्वेश्चन नंबर फाइव को देख लेते हैं, जो इस प्रकार से है। हम लोगों के पास क्वेश्चन नंबर फाइव में एक डेफिनिट इंटीग्रल का क्वेश्चन है, जिसमें हम लोगों को इसका वैल्यू निकालना है। तो यहाँ से हम लोग सॉल्यूशन की स्टार्ट करते हैं। लेट कर लेते हैं आई बराबर integration of sine square x, upper limit pi by four है, लोअर लिमिट जीरो है। तो हम लोग एक फार्मूला जानते हैं कि one minus cos two x बराबर क्या होता है, वो होता है टू साइन स्क्वायर एक्स। तो यहाँ से साइन स्क्वायर एक्स बराबर क्या हो जाएगा, one minus cos two x upon में टू। तो यहाँ पर रखेंगे हम लोग इस फार्मूलाज को, तो ये वन बाई टू तो बाहर आ गया और integration of pi by four zero one minus cos two x with respect to x. अब इसको अपन लोगों को इंटीग्रेट करना है, तो हम लोग जानते हैं कि वन का जो होता है एक्स होता है, माइनस कॉस टू एक्स का होता है साइन टू एक्स और टू एक्स का हो जाएगा, तो यहाँ अपॉन में टू और पाई बाई फोर से जीरो। अब यहाँ से हम लोग को सिर्फ इसको मान रखना है और सॉल्व करना है। सबसे पहले upper limit pi by four रखेंगे तो ये हो जाएगा pi by four minus sine two pi by four रखेंगे तो ये तो हो जाएगा साइन पाई बाई टू और साइन पाई बाई टू बराबर होता है वन, तो ये हो जाएगा वन बाई टू। फिर माइनस और जीरो रखेंगे तो ये सब क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। बस अब इसी को हम लोगों को सॉल्व करना है। ये वन बाई टू और पाई बाई फोर है, माइनस वन बाई टू है, तो two pi minus one upon में हो जाएगा फोर।
यहाँ पर हो जाएगा पाई माइनस टू अपॉन में फोर और इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा पाई माइनस टू अपॉन में एट। ये हम लोग का जो हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चंस को देखते हैं और फटाफट क्वेश्चंस देखते हैं। ये सिक्स नंबर क्वेश्चन है, y बराबर दिया है x की पावर टेन की पावर टू, तो d y upon d x निकालना है। वेरी इजी क्वेश्चन है, हम लोग इसको मात्र दस सेकंड में करेंगे। तो y बराबर हो जाएगा x की पावर क्या चीज़ ट्वेंटी। अब इसको हम लोग करेंगे d y upon d x, power आ जाएगा बगल में और पावर में से एक कम हो जाएगा यानी बीस माइनस वन यानी उन्नीस। ये हम लोग का क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो गया, d y by d x निकल गया बीस इंटू एक्स की पावर उन्नीस। अब क्वेश्चन नंबर सेवन को हम लोग देखेंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है y बराबर दिया गया है sine inverse x plus cos inverse x और इसका भी हम लोग को d y upon d x निकालना है। तो ये हम लोग लिख सकते हैं d y upon d x is equals to one बटा root under one minus x square और कॉस इनवर्स एक्स का होता है माइनस वन बटा root under one minus x square, दोनों कैंसिल हो जाएगा, this is equals to zero. ये तो इसका फर्स्ट मेथड हो गया। अब आइए हम लोग सेकंड मेथड जानते हैं कि y बराबर अगर ये ऑब्जेक्टिव में पूछे तो हम लोग कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो हम लोग जो है ट्रिग्नोमेट्रिक जो इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री का जो फॉर्मूला है उससे जानते हैं कि sine inverse x plus cos inverse x बराबर क्या होता है, पाई बाई टू होता है। तो यहाँ से हम लोग अगर d y upon d x निकालेंगे तो पाई बाई टू कॉन्स्टेंट है तो इसका क्या हो जाएगा जीरो। ये हम लोग का सेकंड मेथड हो जाएगा। अगर सब्जेक्टिव में आए तो हम लोग ऐसे बनाएंगे, ऑब्जेक्टिव में आए तो हम लोग ऐसे इसको सॉल्व करेंगे फटाफट। अब आइए क्वेश्चन नंबर एट को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, इसका हम लोग को डिटर्मिनेंट निकालना है। तो आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। सॉल्व करते हैं कैसे करेंगे तो ए बराबर हो जाएगा one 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 B C A C A B, इसको multiply A B plus A C B C plus A B A C plus B C, इतना हो गया। अब इस कॉलम थ्री को बनाते हैं, कैसे बनाते हैं कॉलम थ्री को, तो कॉलम थ्री बनाते हैं column three plus column two करके। जब इसको हम लोग बनाएंगे तो ए बराबर हो जाएगा वन वन वन, ये तो एज it is हो जाएगा, कॉलम टू भी एज it is हो जाएगा। हम लोगों को बनाना है कॉलम थर्ड, तो ये हो जाएगा A B plus B C plus A C, ज़रा ध्यान से देखेंगे। और फिर ये भी हो जाएगा A B plus B C plus A C और ये भी हो जाएगा A B plus B C plus A C. अब A B plus B C plus A C column third से हम लोग कॉमन लेंगे तो A B plus B C plus A C common हो गया, तो ये बचेगा one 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 B C A C A B one one one. और ये कॉलम वन और कॉलम थर्ड जो है आइडेंटिकल है। तो हम लोग डिटर्मिनेंट के प्रॉपर्टी से जानते हैं कि जब कोई रो या कोई कॉलम, जब कोई दो रो या दो कॉलम जो है आइडेंटिकल हो तो उसका डिटर्मिनेंट वैल्यू क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, यानी कि ए का मान जो हो जाएगा जीरो हो जाएगा, यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है ए मैट्रिक्स को दिया गया है और इसको हम लोग को प्रूव करना है कि A square minus four A minus five I is equals to zero. तो सबसे पहले ए स्क्वायर निकालते हैं, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ए इंटू ए। अब यहाँ से जो है हम लोग निकालेंगे तो ये one two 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 one two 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 one into one two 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 one two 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 one, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा one plus four plus four, ये हो जाएगा चार चार आठ एक नौ। फिर इसे मल्टीप्लाई करेंगे टू टू फोर फोर आई दो दूनी की चार, तो ये हम लोगों का हो जाएगा आठ। तो इसको मल्टीप्लाई करने के बाद हम लोगों को क्या प्राप्त हो जाएगा, nine eight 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 nine eight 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 nine, इतना हम लोग को प्राप्त हो जाएगा। अब जो है A square minus four A plus minus five I बराबर जीरो हम लोग को प्रूव्ड करना है। अब इसको हम लोग लिख सकते हैं, एल एच एस लेते हैं हम लोग, A square minus four A minus five I, A square है nine eight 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 nine eight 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 nine minus four A हम लोग को, तो यानी फोर से इसमें मल्टीप्लाई करना है तो four eight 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 four eight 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 four, और फिर फाइव आई है तो हम लोग फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे आई में, तो कुछ इस प्रकार से प्राप्त हो जाएगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब इसको हम लोग को सॉल्व करना है, सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा पाँच चार नौ, नौ में से नौ गया जीरो, ये हो जाएगा आठ में से आठ गया जीरो, आठ में से आठ गया जीरो, आठ में से आठ गया जीरो, नौ में से चार गया पाँच और पाँच में से पाँच गया जीरो, आठ में से आठ गया जीरो। तो इसी तरह हम लोग को ये प्राप्त हो जाएगा जो कि नल मैट्रिक्स है, इसलिए हम लोग ये जो है आर एच एस के बराबर आ चुका है, इसलिए लिखेंगे एल एच एस बराबर आर एच एस और कर देंगे प्रूव्ड। तो ये जो है हम लोग का फर्स्ट वीडियोस था शॉर्ट क्वेश्चन आंसर पर। अब हम लोग का नेक्स्ट वीडियो जैसे ही आएगा आप लोग ज़रूर उसको देखिएगा। तब तक के लिए thank you. और ये जो है सीरीज जो है हल्ला बोल सीरीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। आप एक फरवरी के पहले इन सारे वीडियोज को ज़रूर से ज़रूर देख लें और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और फर्स्ट अगर आप नए स्टूडेंट्स हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो वो उसका जो नोटिफिकेशन है आपके पास पहुँच जाएगा और आप उसे पहले देख लेंगे। और इस बार जो हम लोगों का टारगेट है 95 प्लस लाने का, तो इन वीडियोज़ को अगर आप देख लेते हैं तो आपको बहुत ही सहायता मिलेगी। और इस वीडियोज़ को दोस्तों के साथ शेयर करना है और इसका प्रैक्टिस भी करना है, क्योंकि प्रैक्टिस ही मैन को परफेक्ट बनाता है और मैथ्स में विदाउट प्रैक्टिस कुछ नहीं होता। Thanks for watching this video. Thank you.